आज से शुरू कर रहे हैं लेक्चर। तो पहले तो हम लोग एक बात देख लेते हैं, हम लोगों को पढ़ना है एक तो solidwastemanagement पढ़ना है, दूसरा हमारा लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट और तीसरा है hazardouswastemanagement. हम लोग को तीन टॉपिक पढ़ने हैं मेनली, और तीनों टॉपिक में क्या है कि सब टॉपिक ढेर सारे हैं और कुछ न्यूमेरिकल भी हैं, कुछ फार्मूले भी हैं और कुछ टेक्निकल टर्म भी हैं। अगर वो सारी टेक्निकल टर्म साथ साथ में नहीं पता होंगी तो जितना भी कोई भी लेक्चर पढ़ोगे या मतलब समझोगे कुछ अच्छे से क्लियर नहीं हो पाएगा। तो आज से मैं solidwastemanagement का लेक्चर शुरू कर रही हूँ। इसके लिए पहले मैं थोड़ी सी टेक्निकल टर्म है मैं उनको बता देना चाहती हूँ और फिर साथ में न्यूमेरिकल के लिए कुछ फार्मूले भी। तो जो बीच में लेक्चर के मतलब कुछ भी कोई टेक्निकल टर्म आए वो आपको पता हो इसका मतलब क्या है, तो आप अच्छे से और समझ पाओगे। और कम से कम बीस video तो होंगे ही जो मतलब solidwastemanagement के होंगे थ्योरी क्लासेस के, तो आपका पूरा solidwastemanagement full complete हो जाएगा। देखो आधा घंटे में या फिर कहो तीस पैंतीस मिनट में आप एक टॉपिक ख़त्म करके अगर आप छोड़ भी देते हो ना, ख़त्म कैसे भी कर ही लोगे, मतलब कोई भी अभी ख़त्म करवा सकता है, दस मिनट में भी एक एक टॉपिक ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं अगर आप मतलब पढ़ने के बाद में आप क्वेश्चन ही ना सॉल्व कर पाओ तो कोई मतलब नहीं बनेगा। इसलिए जो भी मतलब सिलेबस पढ़ना है ना वो इस तरीके से पढ़ो कि जब भी मतलब कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको एटलीस्ट ये तो लगे कि हाँ ये मुझे आता है और मैं इसे कर सकता हूँ। तो ये ध्यान में रखते हुए हम लोग अपने सिलेबस को कवर करेंगे कि जैसे सिलेबस ख़त्म हो और हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को समझने के और उनको करने के लायक हो जाएं। इसीलिए मैंने पहले से ढेर सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करा रही हूँ साथ साथ में, जिससे कि आपके लिए प्रैक्टिस के लिए भी आपके पास काफ़ी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तब तक हो जाएंगे। मतलब दो लेक्चर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के और दो थ्योरी के पर डे ऐसे करते हैं, तो थ्योरी कंप्लीट होती रहेगी साथ में, और साथ में आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मिलते रहेंगे, तो आप प्रैक्टिस भी करते रहोगे कि आखिर ये है क्या। वैसे भी आप कहीं से भी मतलब कुछ भी पढ़ के आओ और अगर जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने आपको बना बना के दिए हैं अगर आप उनको सॉल्व कर रहे हो तब तो मान लेना कि आपकी प्रिपरेशन ठीक चल रही है। और अगर आप कहीं से भी कुछ पढ़ ले रहे हो, थ्योरी भी पढ़ ले रहे हो, सब कर ले रहे हो, लेकिन आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पा रहे हो, इसका मतलब अभी भी प्रिपरेशन है नहीं। तो ऐसे पढ़ना है टॉपिक को, मतलब किसी भी टॉपिक को ऐसे पढ़ना है, पढ़ने के बाद में आप इस लायक हो जाओ कि सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एटलीस्ट कर लो। तो शुरू करते हैं टेक्निकल टर्म जो solidwastemanagement से रिलेटेड है सारी, पहले इसको समझ लेते हैं और फिर लेक्चर आज से शुरू करते हैं। दो लेक्चर मिलेंगे आपको video theory में और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का दो सेट मिलेगा। आप प्रैक्टिस भी करिए और सॉल्व भी करिए। जैसे ही आपके पास एक टॉपिक से 500 क्वेश्चन कलेक्ट हो जाएंगे, मुझे नहीं लगता कि आपके टॉपिक में फ़िलहाल कुछ बचेगा। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगी कि सिलेबस अच्छे से कंप्लीट हो जाए। तो देखते हैं। There are mainly two methods. अब इसी क्रम में शुरू करते हैं अपना हम लोग छोटे-छोटे टेक्निकल टर्म को जानने के लिए जो हमारे बीच-बीच में आएंगे लेक्चर में, और क्वेश्चंस में भी आपने अभी तक मैंने बहुत क्वेश्चन कराए हैं तो उसमें ज़रूर देखे होंगे। तो शुरू करते हैं। There are mainly two methods, Indore and Bangalore method, adopted in India for decomposition of solid waste generated. कह रहा है कि इंडिया में solidwaste जनरेट होता है तो उसके लिए हमें उसको ख़त्म करने के लिए, डिकम्पोज करने के लिए हम दो मेथड का यूज़ करते हैं। The main difference between Indore method and Bangalore method for decomposing decomposition of MSW is given below. मतलब कि अब जो उसमें मेन डिफरेंस क्या है इंदौर मेथड और बेंगलोर मेथड में, वो इसमें देख लेते हैं। तो इसका मतलब इसमें ये है कि देखो solidwastemanagement के मेथड होते हैं कुछ, तो हर कंट्री का या देश का अपना अपना एक मेथड रहता है कि हमें भाई ऐसे इसको डिकम्पोज करना है या ऐसी जगहों पे करना है जहाँ पे प्रॉब्लम ना हो कोई। ऐसे ही इंडिया में दो मेथड का यूज़ किया गया है, एक तो है इंदौर मेथड और बेंगलोर मेथड, दो मेथड हैं। इंदौर मेथड में क्या होता है, decomposition of MSW by composting is done aerobically, और इसमें क्या होता है बेंगलोर मेथड में decomposition of MSW by composting is done anaerobically, aerobically sorry. इसमें क्या होता है, तीन मंथ में डिकम्पोज करते हैं और इसमें पाँच से, बेंगलोर मेथड में पाँच से छः महीने लगते हैं। इसमें क्या करते हैं इंदौर मेथड में, मिक्सिंग इंश्योर एदर मैकेनिकली या मैनुअली, और जो कूड़ा कचरा होता है उसको हाथों से बीनना जाता है या तो फिर उसको मशीन से मैकेनिकली बीनते हैं। फिर क्या है इसमें, क्या है मिक्सिंग डन नहीं करते, मतलब नहीं मिलाते हैं। तो अभी मेनली इसमें ये समझना है कि इंडिया में जो एमएसडब्ल्यू के, अ, solidwastemanagement के जो मतलब मेथड हैं वो दो हैं, इंदौर और बेंगलोर। इतना अभी जानना ज़रूरी है क्योंकि ये चीज़ ना हम लोगों को बीच बीच में डिस्टर्ब करेगी कि अभी मान लो ऑप्शन में कहीं आ जाएगा कि कौन सा मेथड यूज किया है, तो इंदौर मेथड अगर लिखा रहेगा तो फिर आप, अ, कहोगे अरे ये क्या है, फिर लिखा रहेगा बेंगलोर मेथड तो फिर ये क्या है। इसलिए इस मेथड को क्लियर करना ज़रूरी है। और इसमें सबसे बड़ी एक चीज़ है जो ऑप्शनल में आपसे ऑप्शन क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि इसमें डिकम्पोजिशन में कितना महीना लगता है इंदौर में और बेंगलोर में कितना लगता है, ये देखना है। तो इंदौर मेथड में कितना महीना लगता है, दो से तीन महीने लगते हैं, और बेंगलोर मेथड में पाँच से छः महीने लगते हैं। और दूसरी बात है, इसमें मिक्सिंग करा जाता है कूड़े को, मतलब हाथ से, मतलब उसको जो एक साथ डिकम्पोज होने वाला होता है हल्का कूड़ा, उसको एक साथ रखा जाता है, और जो मतलब hazardouswaste टाइप का कूड़ा होता है उसको अलग कर दिया जाता है। और इसमें करते हैं, इसमें कोई मिक्सिंग विक्सिंग नहीं की जाती है, ठीक है। तो इसमें हो गया ये मेन डिफरेंस हो गया। तो हमें सबसे ज़्यादा क्या याद रखना है, मेन डिफरेंस याद रखना है। इसमें कितना टाइम लगता है, इसमें कितना टाइम लगता है, और इसमें मिक्सिंग की जाती है, इसमें मिक्सिंग नहीं की जाती है, ठीक है। तो अभी जो टेक्निकल टर्म्स बीच बीच में आएंगे वो सारी टेक्निकल टर्म को हम लोग सॉल्व करते चलते हैं। और आज से लेक्चर भी शुरू कर रहे हैं, तो जहाँ जहाँ पे समझ में नहीं आए वहाँ वहाँ पे बताइएगा कमेंट में कि कोई अगर प्रॉब्लम है तो उसको दोबारा से समझ लेंगे। और अभी तो फ़िलहाल सारे टेक्निकल टर्म मैं इकट्ठा कर ली हूँ और उनको सेलेक्ट कर लेते हैं।